हेलो एव्रीवन आए मेर्जूगल सर फर्स्ट आपल वेलकॉम ये तो माई अलाइन लार्निंग क्लासेस तो दियर फ्रेंड्स आज का कॉरेंट से फिर सेशन मैं चितना हो पाया उतना लेके आया हूं नेशनाल और इंटरनेशनल लेवल का तो 8 अबसेंबर जितना हो पाएग क्विटिफ एक्जामिनेशन उन लोगों के लिए बहुत आचाहा है तो आज का कॉरेंट एठर करेंगे विदाऊ एन डेलर जिए तो देखते हैं आज का का क्रून एफार क्या होने वाला है ओके चलो आज का क्ने था क्विद्वा आ चर्ष्om नेए वालह आज देखेंगे कोस्टाल जोन मैनेजमेंट प्लान पर हुई स्टेट यह है आंसार है करनाटा का जो नोट की तरफ देखते हैं उसके नोट के बारे में कुछ डेटर से बता देता हूं तो नोट यह है कि मिनिस्ट्री आफ फॉरेस्ट और एंवर्मेंट एंड क्लाइमेट चेंज रिसेंटली यह याद रहो कॉंसा मिनिस्ट्री पूछ सकता अब लोग हो तो दो मिनिस्ट्री आफ फॉरेस्ट एंवर्मेंट एंड क्लाइमेट चेंज रिसेंटली आपरोब्ड दो नियू कोस्टल जोन मैनेशमेंट प्लान पर करनाटा का ओके दा प्राम मिनिस्ट्र नरंद्र मोदी ए ले दा फंडेशन फर वरियाज वाुक्स ओर्थ यो की रूपीश थीताऊजन एटहंडेट प्राट зан सी ओंड इन्थान इद्या एदारा सुर्ट्वींट यह याद रहो तो गॉल्फ फिन्सीती इन करनाट का, k diagonal का इस से फॉस्ट इस साथे साथे नियू यह याद रहो क जो कोस्टाल रेगुलेशन जोन एन नोटिफिकेशन के हिसाब से करनाटा का स्टेट को एपरोप मिला है ओके तो नेक्ट कोशन की ओर देखो तो नेक्ट कोशन क्या है कि as of March 2022 ओके फोट इस इंडियास एक्स्टरनल डेप्थ एस पार द फाइनस मिनिस्ट्री डेट के हिसाब से वह है 620 बिलियंस यह याद रखो तो नोट की तरफ देखो इसके उपर अधारी थे नोट्स तो नोट्स यह है कि इंडियास एक्स्टरनल डेप्थ रोस बाइ 8.2 परसेंट यर अन यर तो यूस्ट हिसाब के 620.7 बिलियंस एच अच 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 माच 2022 अच पर दे उनियन फाइनस मिनिस्ट्री स्टेश र पर यूस इस एक्ष ऑफट्ट आट यूजू अच अच सफवस्ट के सफेश वाल 52 tamt 23.2 पर वस्टॉजघ था जब ला इस दो लार। आट यू इसेंर वस्टतॉज IS ग्रूप यू जद एट व लूपग एइस लूप औस अच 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 तो जीडीपी वास 19.9 परसेंट फाइल रिजर्ब टो एक्टनल डेप्ट रेशियो वर 97.8 परसेंट तो डियर फ्रेंड डोंट गेट कॉन्फूज हीर मैं आप लोगो पीडियेफ प्रोफाइड कर दूंगा मेरे जो डिसकी सम्ली पे वह टेलीग्राम का लिंक है आप लोग जोएन करो वहाँ पे डोंट गेट कॉन्फूज आप लोग को सारा का सारा भेज दूंगा डोंट बुरी तो यहाँ पे देखो नेश्ट कोसें की और कि फिस कंट्री इनागुरेटेड महित्री सुपर थर्माल पावर प्रोजेक्ट कंस्ट्रक्टेड अंडियास कंसेंशनल फानांसिंग स्कीम यह आंसर बंगलादेश बंगलादेश फिस कंट्री इनागुरेटेड महित्री सुपर थर्माल पावर प्रोजेक्ट बहे बंगल ऊस्थ नमटन एक पुछाँ टोऺटवा नईस 감사합니다 भास्ट इनाजल को नाजार व क्षिण है वह भारतर भारत बैयोटेग्ट है खाब hairs बायोटेक्ट तो इसी के आफ़र थड़ा नौटस देखो अच्छे से नोटस बहुत इंपोरण होता है क्यों कि नोट संही कभी-kभी मतलब कोसें डाल देते हैं तो द्रॉक्स कॉंट्रोल जेनरल आप इंडिया याद रखो DCGI द्रॉक्स कॉंट्रोलर जेनरल आप इंडिया एफ्रोड कॉंट्री इस फास्ट इंटर नाजल कोविट 19 vaccine for restricted emergency use in those is above 18 years the vaccine name in covac was developed by farad biotech and it is the only the second such vaccine in the world after can see no biologics of the vaccine in China he has second is second and to get regulatory approval in covac is a sympanji यह याद रखो sympanji adenovirus vector recombinant nozzle vaccine that has been formulated to allow delivery through nozzle drop यह nozzle drop के हिसाब से यूज किया जाएगा होगे drop drop के हिसाब से वो यूज होने वाला है तो वो याद रखो इनको भाग यह है जो भारत biotech जो company है develop किये हैं तो next question कि और देखो कि हूँ ओन मेंस सिंगिल एड जापान ओपन 2022 यह स्पोर्स के हिसाब से देखो हूँ ओन मेंस सिंगिल्स एड जापान ओपन 2022 उसका आंसार सही आंसार है देखो अब लोग को दिखा देता हूं अच्छे से जूम करके वह आंसार है निशी मोटो केंटा निशी मोटो केंटा तो उनके उपर देखो यह 20 years old के हैं बज़े फ्रम जापान ओन हिस फास्ट केरियर के हिसाब से टाइटल जीते हैं मैंस में तो नेट को सिन देखो कि फिस मिनिश्ट्री लांच शिक्सब और टू एडवांस एनिपी वी नेशनल एज्यकेशन पोलीसी विश्मिनिस्ट्री लांच्छी सिंघ सिक्सपरवास लांच वाई यूनोन मीनिस्टर्स जो कि अन्यपूर्ण देवी एंड राच्छुमार रंजन स यह दोनों जो मिनिस्टर है जो शिक्साप और लॉंच किये हैं तो अनौर टीचर्स लोगों को अनौर करने के लिए तो याद रखो यह शिक्साप और कर देखो कि खिस इंसूरंस कंपवारी विल्ट स्थ ऑनलाइन इंसूरेंट ब्लाटफर्म आनगोगलीं अनग्रौपारीं जो एड एजडी एफसी एगरो यह याद रखो एजडी एफसी एगरो तो नेश्ट को सिन की और देखो कि फूइस एपटेड एस निव होम सेकरेटरी आप यूड़ तेम इनाटर किंडम के निव होम सेकरेटरी कौन है बाइप यूड लीज ट्रॉस के स्वेला ब्रेवर मेन यह याद रखो जो कि एपटेड हुए है निव होम सेकरेटरी के साब से अब यूके किसी के द्वारा प्राइम मिनिस्टर लीज ट्रॉस के द्वारा ओके तो नेस्ट को सिन देखो नेस्ट को सिन है कि फूइस state will be on vail बाई प्रायम मिनिस्टर नौरेंद्र मोधी के द्वारा कौन सा एक ओ स्टेच्य अन्विल होने वाला है जो कि dedicate to करत्य ब्यवपत का जो मतलब कुन सा एक्ठो स्टेच्यू है जो कि प्राइम मिनिस्टर नरंद्र मोधी अन्भिल करने वाले हैं वो है नेताजी सुवास्चंद्र बोस की स्टेच्यू है ओके वो याद रखो नेक्स्ट की देखो कि रिसेंटली टीवी संकर नारायन पास अवे हुई इसी वो कौन थे वो है करनाटिक भोकालिस्ट ओके तो नेक्स्ट कोस्चिन क्यों देखो को मैं यह पोईंटेट इस इंडिया था करनाडा सवंजय कमार बर्मा यह याद रखो ही सक्षिदेट अंसुमान गोर को वो क्रोस करके संजय कमार अभी अपोईंटेट हुए है जो की इंडियास हाई कामीस्टर के हसाबसे having to तो नेक्ट को सिंगे और देखो कि नेक्ट को सिंग फिस मिनिस्ट्री लॉंस सिक्सा पर यह रिपीटेट हुआ है को सिंगे तो आप लोगों पता चल चुका कि मिनिस्टे प्स्टेट फॉर एड़्ुकेशन जो कि अन्नपुर्ना देभी और राजकुमार रंजन सिंग यह अ कि पीटर एलबर्स हो कि जो की रिप्लेश बाए रोनोजय दॉट्ट को रिप्लेश करके पीटर एलबर्स जो की सी यू हुए अभी रिसेंटली एपट्स हुए हैं इंडिगो के कंपैनी में तो नेक्ट देखो हाँ मैं इंडिएंटीस हैँ आप जोएंड थे वरेंगी टरिशूर अन लिना निलांबर टेनोटोह सी तीजान किया हैं जो की जोएंट किया हैं इंडिएंड बडलने सिवार को मैं उवरेंग चुछंग उन्हेंगल निलांबर टेंडिएंड आपाहि यह यह द्यू ती learning cities के साब से जो कि live law learning a reality for all at the local level के लिए ओके तो next question कि और देखो कि India's healthcare industry to grow how much in size by 2025 ओके India healthcare industry to grow how much कितना वो 50 billion जो कि health minister जितेंदर सिंह है भी ओके तो next की और देखो अच्छे से धियान में रखो क्योंकि हर मतला हर एक पॉइंट आपके लिए बहुत important है तो next की और देखो की who inaugurated NALSA Center for citizens Legal Assistance Center for NRIs अस्वार टेनिंग सेंटर एंडिजितल कमांड सेंटर फर प्रोवाइडिंग फुचरिस्टिक लेगल सार्विस अक्रोस दे कौंट्री रहु इनागुरेटेट नालसा सेंटर जो की फर सिटिजन के लिए लेगल एसिस्टेंट सेंटर फर NRI के लिए ट्रेनिंग सेंटर एंडिजितल कमांड सेंटर फर प्रोवाइडिंग फुचरिस्टिक लेगल सार्विस अक्रोस दो कॉंट्री वह सही अंसर है आपके लिए देखा देता हूं वह है चीफ जस्टिस अफ इंडिया उदर उमेश ललित ओके यह चीफ जस्टिस है अभी तो नेक्ट की और देखो कि फिस स्टेट गोभर्मेंट लॉंच्ट पधमाई पैन जो कि स्कीम है एक्टो है बोजो कि फर गाल्स्टुडेंट के लिए तू प्रोवाइट मश्ट ली एसिस्स्टेंस फर दिया स्टॉरी के लिए बहुत अच्छा स्कीम है यह ए और आप्टर देट फर मेरेश बहुत इंपोर्टन आपटर देट अप मेरेश के एड़े भी एड़े फंक्षन एंचनाई इन दे प्रेजन्स अब दिल्ली चीफ मिनिस्टर अर्विन केजरिवाल जब प्रेजन्स थे एक फंक्षन में चन्नाई में वही टाइम पे कौनसा एक्स्टर स्टेट गभर्मेंट लॉंच किये है जो कि पुधु माई पैन स्कीम के वह है तामिल लड़ों चीफ मिनिस्टर MK स्टैलिन यह याद रखो तामिल लड़ों की जो है जोएंटली कॉड़क्टेट दो वर्चुल साइबर सीकुरिटी एकसाइज फर 26 कांट्रीज कितने टो मादल आप कांट्रीज के लिए 26 कांट्रीज के लिए तो वह एंसर है UK government in this exercise international counter okay ransomware initiative resilience working group facilitated by the British aerospace system these companies are responsible for the distribution of electricity to domestic customers and are the last link to the public supply UK government okay the other for 26 country college exercise for 26 countries के लिए तो next year देखो next question यह है मैं थोड़ा बता दिता हूं अब लोगों को और भी एक टो कोसे नहीं आपे है थोड़ा सा कि प्रेसिडेंट द्रोपोदी मुर्मू विल लांच फ्विस अभियान ओके प्रेसिडेंट जो प्रेशेडेंट और फिर्पदी मुर्मू विल विछ अभिजान टू एलिमिनेट टूबर क्लोसी फर इंडिया बायट ट्वेटि त्वेटि ट्वेटि वह किया है वो मतलब एक ठोल लांच किये हैं दुर्पदी मुर्मू टीवी मुक्त भारत अभिय हैं तो नेक्ट को सिन क्यों देखो कि आइस्टीम इनिसिएटीव लॉंच्ट फिस प्रोग्राम टू एमपावर वोमेन तु कॉंट्रिबूट तु दो साइन्स टेकनोलोजी एन इनोवेशन सिस्टम के लिए ओके आइस्टीम यह है आइस्टीम इनिसिएटीव लॉंच फिस लॉंच किये है जो कि एमपावर तो दो वोमेन तुट कॉंट्रिबूट तो इस्टेकनोलोजी और इनोवेशन सिस्टम के लिए बहे वेस्ट फ्रोग्राम वह प्रोग्राम का नाम क्या है वेस्ट प्रोग्राम मैं बदा देता हूं कि वोमें इन इंजिनियरींग ऑन टेकन स्टेमबर आज का दिन 8 सेप्टमबर हीस अब्जर एज फूस्टे कौन सा डे के हिसाब से वह अब्जर किया जाता है वह इंटरनेशना लिटरेसिटी यह यादर रखो इनटरनेशनल लिटरेसिटी कौन सा दे हैं ओके एट सेट आज का दिन तो 2022 वुसका थीम है ट्रांस्फॉर्मिंग लिटरेसी लार्निंग्स स्पेसेस यह उसका थीम बहुत बार कोसिन में आही जाता है आपके लिए तो यह नेक्स्ट कोसिन क्यों देखो बीर्जु साहा रिसेंटली पास्ट अवे हूँ इस ही वो कौन थे एक तो बीर्जु साहा एक इंडियन बॉक्स थे एक इंडियन बॉक्सर वो डिसेंटली पास्ट अवे उसका देहांत हो गए तो नेक्स्ट देखो नेक्स्ट को सिन यह है कि आज का लास्ट को सिन फिस्टेट हैस बीन एक्रेडिटेट द इंटरनेशनाल ट्रावल आवार 2023 फर बेस्ट डेस्टिनेशन फर कॉल्चर बाय दो पतवा ओके वह वेस्ट बेंगल उसका फूल फर्म पतवा इस स्पेसिफिक एरिया ट्रावल राइटर्स एस्सेशन यह है आज का लास्ट को सिन तो जितना सारा को सिन और अंसर आज डिसकस हुआ करंट से फिर में असा करता हूं हर इक पॉइंट आपके लिए बहुत इ जाहिन